Hey guys, नमस्ते, केम छो, welcome back to my YouTube channel A D P vlogs. तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले Hyundai Alcazar के बारे में। तो पूरा डिटेल वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखेगा दोस्तों। साथ में कौन कौन से मॉडल अवेलेबल है, पेट्रोल में कौन से मॉडल है, डीजल में कौन से मॉडल अवेलेबल है कार में, तो सब कुछ आज के वीडियो में होने वाला है। प्राइसिंग क्या है, माइलेज क्या है, तो ए टू जेड वीडियो है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें दोस्तों, तो आपको काफ़ी अच्छा रहेगा अगर आपको नई कार परचेस करनी है तो। चलो जल्दी से अभी पूरा एक्सटीरियर के बारे में बात करेंगे, बाद में हम इंटीरियर के बारे में बात करेंगे। तो चलो जल्दी से अभी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे फ्रंट से बात करते हुए कार के, तो यहाँ पे सेंटर में आपको Hyundai का लोगो देखने को मिलेगा और यहाँ पे डार्क थीम में पूरा क्रोम का गार्निशिंग वाला पूरा ग्रिल यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे आगे आपको लोगो के नीचे एक छुटका सा कैमरा भी देखने को मिलेगा। तो बम्पर्स वगैरह का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। तो अगर मैं मेन हेडलैम्प की अगर बात करूँ तो यहाँ पे डी आर एल और यहाँ पे डी आर एल, तो ट्राई एल ई डी हेडलैम्प, तो काफ़ी अच्छा हेडलैम्प और टर्न इंडिकेशन का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको ये छुटका सा देखने को मिलेगा और साथ में डी आर एल के अंदर भी देखने को मिलेगा। और यहाँ पे नीचे फॉग लैम्प आप देख सकते हो, यहाँ पर भी टर्न इंडिकेशन है। और यहाँ पे पूरा क्रोम का जो ये गार्निशिंग देखने को मिल रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। और यहाँ पे नीचे की अगर मैं ग्रिल की बात करूँ तो यहाँ पे ब्लैक कलर का ग्रिल आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पे ऊपर आपको पूरा क्रोम का ग्रिल देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे हुड को ओपन करते हुए तो यहाँ पे हुड को ओपन करते हुए तो आप यहाँ पे इंजन अरेंजमेंट देख सकते हो। ये काफ़ी नीट एंड क्लीन यहाँ पे इंजन अरेंजमेंट देखने को मिल रहा है। क्लच यहाँ पे जो केबलिंग्स वगैरह किया हुआ है उसका भी क्वालिटी काफ़ी अच्छी यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे बैटरी कंपार्टमेंट, फ्यूज़ कंपार्टमेंट तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे पूरा जो ये कोटिंग किया हुआ ये इंजन है, आपको आफ्टर मार्केट से कोटिंग वगैरह करवाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे कूलेंट का और यहाँ पे वाइपर का, यहाँ पे डॉट फोर ब्रेक ऑयल, तो काफ़ी अच्छा है इंजन अरेंजमेंट काफ़ी अच्छा है। और ये जो हुड है उसका भी वेट काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो आपको Hyundai Alcazar दो वेरिएंट्स में अवेलेबल है, वन पॉइंट फाइव लीटर का डीजल इंजन और टू पॉइंट ज़ीरो लीटर का आपको पेट्रोल इंजन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे पावर आउटपुट फिगर्स यहाँ पे आपको स्क्रीन पे आ रही होगी, तो काफ़ी अच्छा है। पावर पिकअप टॉर्क काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे हुड को बंद कर देते हैं तो आप देखिए कि हुड का वेट भी काफ़ी अच्छा है, तो सेफ्टी वगैरह भी काफ़ी अच्छी है इस कार में। और यहाँ पे एक हाथ से होगा नहीं, थोड़ा आप वेट कर लीजिए।
तो यहाँ पे आप फ्रंट लुक देख सकते हो कि कार का बहुत ही ज़्यादा आलीशान लग रहा है। तो यहाँ साइड से देखते हुए कार को, तो सबसे पहले बात करते हुए यहाँ पे साइड ग्लास मिरर की, तो जो body colour side glass mirror देखने को मिलेंगे। यहाँ पे टर्न इंडिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा और साथ में आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे आपको कैमरा भी देखने को मिलेगा। जब आप टर्न इंडिकेशन ऑन करोगे तब आपको एम I D में ये ऑप्शन, यहाँ पे जो साइड का व्यू भी पूरा देखने को मिलेगा। तो अगर मैं टायर्स की बात करूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि ड्यूल टोन में क्रिस्टल कट एलॉय व्हील्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे चारों चार व्हील में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलेगी। अगर आप बेसिक मॉडल लेते हो तो आगे के दोनों में आपको डिस्क ब्रेक और पीछे के दोनों टायर्स में आपको ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगी। तो टायर्स की विड्थ वगैरह भी काफ़ी अच्छी है और काफ़ी अच्छे खूबसूरत लग रहे हैं, तो काफ़ी बढ़िया है। तो यहाँ पे अगर मैं हैंडल बार की अगर मैं बात करूँ तो आपको यहाँ पे डार्क आप देख सकते हो कि ये लग तो रहे कि डोर कलर्स के ही है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा क्रोम का गार्निशिंग भी देखने को मिल रहा है। तो यहाँ से कार को ओपन करते हुए, तो यहाँ से अंदर चलते हुए, तो यहाँ पे ड्यूल टोन में पूरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो कि एसी वेंट का जो डिज़ाइन हो एज it is Creta की तरह पे क्रेटा की तरह से देखने को मिलेगा। और यहाँ पे तो ग्लो बॉक्स तो काफ़ी छुटका सा है और यहाँ पे अपना सामान वगैरह रख सकते हो, कुछ ठंडा वगैरह करना है तो भी कर सकते हो। ड्यूल टोन में पूरा इंटीरियर है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का इंटीरियर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे डोर्स पे अगर मैं बात करूँ तो बोजे का साउंड सिस्टम यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा प्रीमियम साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोनों ड्यूल टोन यहाँ पर भी यूज़ हुआ देखने को मिल रहा है। यहाँ पे जो ये क्रोम का गार्निशिंग है और भी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है और यहाँ पे फिनिशिंग वगैरह काफ़ी अच्छा है। और साथ में यहाँ पे बॉटल होल्डर भी देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा, काफ़ी खूबसूरत यहाँ पे। तो ये कार हमारा मैनुअल ट्रांसमिशन है, तो सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन आपको इसमें देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बहुत सारे चार्जिंग के ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जो हैंड ब्रेक है हमारा वो यहाँ पे इलेक्ट्रिक हैंड ब्रेक देखने को मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा ग्लोसी फिनिशिंग में पूरा गियर लीवर आप देख सकते हो कि है। और यहाँ पे नीचे से देखते हुए तो यहाँ पे आपको तीन चार्जिंग ऑप्शन देखने को मिलेगा। एक हमारा नॉर्मल चार्जिंग पोर्ट, एक हमारा यू एस बी चार्जिंग और एक हमारा फ्लैश चार्जिंग पोर्ट, और साथ में आपको वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे बात करते हुए तो यहाँ पे ए सी कंट्रोलिंग, ए सी कंट्रोलिंग के लिए यहाँ पे जो पैनल है वो है। साथ में यहाँ पे बहुत सारे कंट्रोलिंग्स कर सकते हो, पीछे का ए सी ऑन ऑफ करना है वो भी कर सकते हो, यहाँ पे ए सी कम ज़्यादा करना है वो कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर आते हुए तो आपको इसमें टेन पॉइंट ट्वेंटी फाइव inch का म्यूज़िक सिस्टम पूरा देखने को मिलेगा। तो म्यूज़िक सिस्टम काफ़ी अच्छा है, काफ़ी मल्टीपल इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हो। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो एसी वेंट, दो यहाँ पे दोनों तरफ, और एसी वेंट का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है, गार्निशिंग वगैरह काफ़ी अच्छा लग रहा है, क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हैं म्यूज़िक सिस्टम के बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, C D player, radio, media, volume के लिए अप डाउन करने के लिए। तो बहुत तो यहाँ पे अंदर चलते हुए कार के बैक साइड में तो यहाँ पे डोर्स वगैरह काफ़ी अच्छी हैवी क्वालिटी का यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे अगर मैं पीछे के सीट्स वगैरह की बात करूँ, डोर्स पे अगर कंट्रोलिंग की बात करूँ तो यहाँ पर भी आपको ड्यूल टोन का यूज़ देखने को मिल रहा है। यहाँ पर भी बोजे का आपको एक और स्पीकर देखने को मिलेगा, एक बॉटल होल्डर है और जो ये लीवर्स वगैरह है उसका भी क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और साथ में यहाँ पे आप देख सकते हो कि कर्टेन्स वगैरह भी दे रखे हैं, तो ये काफ़ी परफेक्ट है। और यहाँ पे पीछे की सीट्स, ये बाप रे, ये पीछे ये पूरा सीट पीछे है, तो यहाँ से मैं अंदर नहीं जा रहा हूँ, तो मैं दूसरी तरफ से अंदर जाऊँगा और आपको दिखाता हूँ। तो ये हमारा सेवन सीटर मॉडल है, तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे पूरा सीट्स रहेगा। और पीछे की तरफ भी आप देख सकते हो कि यहाँ पे आप दो लोग बैठ सकते हो, यहाँ पे तीन लोग और यहाँ पे आगे दो लोग। तो यहाँ पर भी आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट देखने को मिलेंगे और साथ में यहाँ पे सेंटर में एक आपको आर्मरेस्ट देखने को मिलेगा। तो नॉर्मल आर्मरेस्ट है, यहाँ पे कप होल्डर वगैरह नहीं है, वो परफेक्ट है। और पीछे की रो के लिए यहाँ पे आपको दो एसी वेंट देखने को मिलेगा और नीचे यहाँ पे आप मोबाइल रख सकते हो और यहीं से चार्ज कर सकते हो। तो कुशनिंग वगैरह काफ़ी अच्छा है। तो ये सीट्स अगर पूरा पीछे रहेगा तो बैठने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो रहा है, तो यहाँ से थोड़ा आगे कर देते हैं सीट को, तो थोड़ा मीडियम आगे किया हुआ है। अभी मैं पूरा आराम से जा सकता हूँ यहाँ पे, तो काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये नया चीज़ ऐड ऑन हुआ है, तो आप कुछ खाना वगैरह खाना है तो रख सकते हो, आप वगैरह लैपटॉप वगैरह रख के आप अपना काम भी कर सकते हो, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और ये ऐसे करके नीचे हो जाएगा। तो यहाँ पे दो लोग अगर नॉर्मल बॉडी के हो तो तीन लोग बड़े आराम से बैठ सकते हो, अगर आप थोड़ा हैवी बॉडी हो तो दो लोग ही बैठ सकते हो। यहाँ पे जो बम्प है वो बहुत ही कम है, तो ये काफ़ी अच्छा रहेगा, आप यहीं से इजीली मूव हो सकते हो। और थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा है। हेडरूम यहाँ पे सेकंड रो में हेडरूम भी काफ़ी अच्छा है। अभी थर्ड रो में जाएंगे और देखते हैं कि थर्ड रो का कैसा रिस्पॉन्स है, क्योंकि अगर मैं दो दोनों रो की अगर मैं बात करूँ तो आपको एज it is Creta जैसा ही लगेगा, उसमें कुछ ज़्यादा बड़ा चेंज यहाँ पे नहीं मुझे देखने को मिल रहा है। और पीछे की रो में चलते हुए तो फिर बाद में देखते हैं कि कैसा रहता है। तो पीछे की रो में भी आप यहीं से जा सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो लीवर है, ये जो लीवर है उसको यहाँ पे आगे हमको पुश करना है। ये देखिए पूरा सीट यहाँ पे ये फिफ्टी फिफ्टी परसेंटेज वाला सीट आएगा, क्योंकि पीछे जाने के लिए आपको बड़ा इजी रहेगा। अगर पूरा सीट रहेगा तो गिराने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आएगा। तो आप यहीं से पीछे जा सकते हो, थोड़ा ऑकवर्ड तो रहेगा लेकिन काफ़ी अच्छा है। ओ बाप रे, तो ये ये मुझे लग रहा है कि मैं इस सीट को यहाँ से नहीं नहीं चलिए करते हैं, देखते हैं। ओके, अभी मैं थर्ड रो में बैठा हुआ हूँ। तो आप देख सकते हो कि अभी मैं थर्ड रो में बैठा हुआ हूँ। तो थर्ड रो में तो हेड रूम की तो लग चुकी है, हेड रूम पूरा पूरा सर ऊपर तक टच हो रहा है। तो ये चाइल्ड सीट्स आप बोल सकते हो, बहुत ही बड़े लोग हो, बहुत ही हैवी बॉडी के लोग हो तो आप यहाँ पे नहीं बैठ सकते हो कंफर्टेबली। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि एसी वेंट इस तरफ भी है, आ, थोड़ा अंधेरा है तो आपको दिख नहीं रहा होगा। यहाँ पर भी एक एसी वेंट है और एक चार्जिंग सॉकेट है, यहाँ पे बॉटल होल्डर भी है। और इस तरफ इस तरफ थोड़ा लाइट आ रहा है तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे एक एसी वेंट है, चार्जिंग सॉकेट है। और आप एसी को कंट्रोलिंग भी कर सकते हो, मतलब कि फ़ैन स्पीड वगैरह आप यहीं से कंट्रोल कर सकते हो। बॉटल होल्डर दोनों तरफ है, आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं। तो और क्या चाहिए कार में, तो बहुत ही परफेक्ट है। चाइल्ड चाइल्ड के लिए काफ़ी अच्छी है। और आप यहीं से बैठे बैठे भी आप इसको ऑपरेट कर सकते हो। देखिए ये सीट पूरा ओपन हो गया है और अभी मैं थोड़ा बाहर निकलने में थोड़ा दिक्कत होता है। अगर यहाँ पे कोई हैंडल वगैरह रहता यहाँ पे तो काफ़ी इसको पकड़ के हम लोग आगे जा सकते हैं, लेकिन अभी यहाँ पे हैंडल वगैरह है नहीं, तो यहाँ से आगे से मुझे बैठ के निकलना पड़ रहा है, तो थोड़ा मुझे अनकंफर्टेबल लग रहा है। लेकिन कोई बात नहीं है, चाइल्ड सीट है, बड़े लोग जाओगे तो अनकंफर्टेबल तो लगेगा ही आपको, तो काफ़ी अच्छा है। और आप देख सकते हो कि ये फ्यूल तो पचास लीटर का आपको इसमें फ्यूल टैंक है, तो फ्यूल टैंक का कैपेसिटी भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे पीछे से चलते हुए या देखते हुए तो लाइट्स वगैरह काफ़ी अच्छी लग रही है। हमारी alcazar है, हमारी क्रेटा है, तो क्रेटा से थोड़ा जो टेल लैंप है वो थोड़ा अलग यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे सेंटर में पूरा alcazar लिखा हुआ आएगा, थ्री डी एम्बोजिंग है। सेंटर में आपको Hyundai का लोगो देखने को मिलेगा। तो आपको रूफ रेल्स यहाँ पे, और यहाँ पे शार्क टेल एंटीना, और यहाँ पे पीछे से डिक्की ओपन करते हो, पीछे का हुड ओपन करते हुए आप देख रहे हो। तो यहाँ पे देख सकते हो कि पूरा सीट अभी लगा हुआ ही है, तो काफ़ी अच्छा स्पेस हमको यहाँ पे मिल रहा है। थोड़े छोटे मोटे बैग्स आप यहाँ पे रख सकते हो। और ये हेड रेस्ट को हम गिरा देते हैं, तो हेड रेस्ट को गिरा दिया है। तो आपको अगर सीट्स वगैरह का ज़रूरत नहीं है तो इसको ऐसे खींचिए और खींचिए और आगे की तरफ ये सीट आपका पूरा चला जाएगा। ये दूसरा सीट भी ऐसे ही चला जाएगा। तो आप देखिए कितना बड़ा बूट स्पेस आपको मिल जाता है। और आपको ज़रूरत नहीं है, छः लोग नहीं हो, चार लोग ही हो, तो सामान ज़्यादा है तो इस तरह से पूरा स्पेस को आप यूज़ कर सकते हो। साथ में यहाँ पे एक छोटा सा लाइट भी देखने को मिल रहा है, तो लाइट से आपको नाइट में काफ़ी अच्छा रहेगा। और यहाँ पे हमारा सामान वगैरह है, पूरा एसेसरी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्लास्टिक वगैरह, बोजे का साउंड सिस्टम, यहाँ पर भी दो स्पीकर देखने को मिल रहा है। तो इसका स्पेयर व्हील है वो यहाँ पे नीचे की तरफ दे रखा है, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे नीचे स्पेयर व्हील यहाँ पे नीचे है।
तो काफ़ी अच्छा है। आप देखिए यहाँ पे बूट काफ़ी अच्छा बड़ा बूट स्पेस हो जाएगा अगर आपको ये सीट्स वगैरह का ज़रूरत नहीं है तो। क्वालिटी वगैरह काफ़ी अच्छी है। टू पॉइंट ज़ीरो मतलब कि ये हमारा पेट्रोल इंजन वाला मॉडल है। और साथ में यहाँ पे एल ई डी, ये पूरा एल ई डी में होता है, तो काफ़ी अच्छा लगता है जब रात में ये चालू होता है। मैंने रोड्स वगैरह पे देखी है, काफ़ी अच्छी लगती है। तो कुछ इस तरह से आपको पूरा फ्लैट स्क्रीन देखने को मिलेगा। जैसे ही मैंने पुश स्टार्ट बटन दबाया तो कुछ इस तरह से आपको पूरा डिजिटल स्क्रीन है, तो बहुत ही अच्छा, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है ये पूरा स्क्रीन। आप देख रहे हो कोई इस तरफ आपको स्पीडोमीटर देखने को मिलेगा। यहाँ पे आ, कितना किलोमीटर राइड हुआ है वो, यहाँ पे हमारा जो पार्किंग में है अभी हमारा कार, तो हैंड ब्रेक खींचा हुआ है तो उसका ये यहाँ पे नोटिफिकेशन दिखाएगा। और इस तरफ आपको टेकोमीटर देखने को मिलेगा। तो बहुत सारी नोटिफिकेशन आप यहीं से देख सकते हो। तो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ इस कार में ये है कि आप अगर लेफ्ट हैंड साइड का टर्न इंडिकेशन ऑन करते हो तो आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको ब्लाइंड व्यू मिरर देखने को मिलेगा। और अगर मैं राइट हैंड साइड का मिरर ऑन करता हूँ तो उस तरफ भी आपको ब्लाइंड व्यू मिरर देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, आपको एक्सीडेंट वगैरह का, का चांस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाएगा। तो इस कुछ इस तरह का इसका ये पूरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। तो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। और यहाँ पे मैं स्टीयरिंग व्हील की बात करूँ तो एज it is आपको जैसा क्रेटा में देखने को मिलता था उसी तरह का यहाँ सेंटर में आपको Hyundai का लोगो देखने को मिलेगा। अगर राइट हैंड साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से आप बहुत सारे कंट्रोलिंग्स ऑपरेट कर सकते हो। और लेफ्ट हैंड साइड की अगर कंट्रोलिंग की मैं बात करूँ तो आप पूरा म्यूजिक सिस्टम यहीं से कंट्रोल कर सकते हो। फ़ोन पिकअप और ड्रॉप का ये ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये हमारा ऑटोमेटिक कार है, तो इसमें पैडल शिफ्ट भी दे, दे रखा है दोनों तरफ। यहाँ से आप गियर कम कर सकते हो, यहाँ से आप गियर बढ़ा सकते हो। और यहाँ पे तो आप ये ग्लास देख सकते हो कि जो ये पीछे के लोग जो बैठे होंगे उनके लिए भी काफ़ी अच्छा विज़न यहाँ से देखने को मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा ये आप देख रहे हो कि रूफ रेल्स काफ़ी अच्छा लग रहा है। और मिरर्स वगैरह तो आपका वॉक अराउंड दे देता हूँ तो यहाँ से चलते हुए कार में। तो यहाँ पे जो ये शार्प कर्व्स दे रखे हैं तो वो भी काफ़ी अच्छे लग रहे हैं कार में। अब देखिए साइड से लुक भी काफ़ी अच्छा लग रहा है कार का। तो कार बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट है। तो अगर आप मेरा ये वीडियो गांधीनगर से या गांधीनगर के आसपास के एरिया से देख रहे हो तो आप यहाँ पे पंजाब Hyundai आ सकते हो। तो पंजाब Hyundai का एड्रेस और मैं कॉन्टैक्ट पर्सन का नंबर भी आपको यहाँ पे दे दे दूंगा। अगर आपको यहाँ पे कार लेनी है Hyundai की कोई भी कार यहाँ पे आ सकते हो लेके, आपको लोन्स वगैरह यहाँ पे अवेलेबल है और साथ में यहाँ पे इजी फाइनेंस भी अवेलेबल है, तो आप आके करवा सकते हो। तो यहाँ पे पूरा सेटअप है। तो मेरे दोस्त ने यहाँ पे पूरा ये काफ़ी अच्छा कर दिया है, दर्शिक भाई को बहुत ही बहुत thank you. तो काफ़ी अच्छा रहा मैंने टेस्ट राइड, तो नेक्स्ट वीडियो का देखते रहिए, टेस्ट राइड वाला पूरा वीडियो होने वाला है, तो काफ़ी अच्छा रहेगा।
अब देखिए कार तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। तो यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरा भी काफ़ी अच्छा है, आप देख सकते हो कि काफ़ी अच्छा व्यू हमको यहाँ से देखने को मिल रहा है। तो आप अगर रिवर्स वगैरह लेते हो तो काफ़ी इजीली आपको यहाँ पे।